हेलो, एक कुशन से, अलजेबरा से, राइट, कुशन काफी असान है, सिर्फ यहां पर थोड़ा सा, कॉम्प्लिकेटिट कर दिया है, यह कुशन क्या दिया हुआ है, एक्स प्लस वन अपोन एक्स, इस इक्वल टू, रूट टू है, राइट, तो हमें, एक्स पर पावर ट्वेंटिनाइन, प्लस वन अपोन एक्स पर पावर ट्वेंटिनाइन का, बहलू क्या होगा, वो निकाल पर बताना है, देखी, एक्स प्लस वन अपोन एक्स है, इसी से ह हम इसका value निकालेंगे तो इसको थोड़ा सा हम ऐसा करते हैं दोनों साइड स्क्वाइर करेंगे तो यह मेरा कुछ आईसा होगा x plus 1 upon x का whole square is equal to root 2 का square ओके तो यहां से होजेगा x square plus 1 upon x square plus 2 into x into 1 upon x is equal to 2 राइट तो यहां से x x cancel होगा तो x square plus 1 upon x square निकाल जाएगा 2 minus 2 that means 0 तो x square plus 1 upon x square निकाल गया 0 बट हमें तो चाहिए x पे पावर 29 का भेलू देखिए ऐसा करते हैं x square यहां से हम lcm ले लेते हैं lcm लिजेगा कुछ ऐसा आएगा x square power 4 plus 1 is equal to 0 तो x square power 4 plus 1 is equal to 0 तो यहां से x square power 4 का value निकल जाएगा minus 1 ओके अदो दूखिए यह single x का form निकाल गया राइट अब इसको हम क्या लिख सकते हैं x square power 29 plus 1 upon x square power 29 को हम लिख सकते हैं x square power 4 पे power 7 into x इसको हमने यह लिख दिया ओके एगें नीचे वाले को भी हम यह लिख देते हैं x square power 4 पे power 7 into x राइट ऐसा करने से इसके value में कोई changing नहीं होगा राइट देखें x square power 4 है पे power 7 लिखा हम 7 cross 4 के 28 और एगें x है तो 29 हो गया ओके now x square power 4 का value minus 1 आ रहा है तो यहां पे हमने लिख दिया minus 1 पे power 7 that means क्या minus 1 पे power odd number तो मेरा minus ही होगा तो मेरा minus 1 हो गया और minus 1 into x minus x plus 1 upon यहां भी देखें यहां भी minus 1 into x ति भी मेरा minus x सकते है अब इस दोनों से हम minus को कॉमा ले ले लेते हैं राइट तो x plus 1 upon x हो जाएगा ओके now x plus 1 upon x का value already मेरा questions में दिया हुआ है root 2 तो इसके जगह पे हमने लिख दिया root 2 और यह मेरा minus root 2 निकल गया तो x पे power 29 plus 1 upon x पे power 29 का value minus root 2 हो गया ओके यदि x पे power 37 रहता मेरा यह कुछ भी रहता तो आप पहले 4 का स्कॉारिंग कर लेजिए उसके बाद जो भी बसता है उसके x से आप multiply कर दिए इस तरह से आप x पे power कुछ भी रहे आप असानी से निकाल सकते हैं THANK YOU झाल झाल झाल